दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं my11circle app use करने और इसमें टीम बनाने के बारे में। तो अगर आप भी my11circle app को यूज करने और इसमें टीम बनाकर पैसे जीतने के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों हम आ गए अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, दोस्तों यदि आपने my11circle application को डाउनलोड नहीं किया है तो मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक अपने वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर आप सबसे पहले इसे डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप इसे पहले से डाउनलोड किए हैं तो आपको क्या करना है, सिंपली इस पर ओपन पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप इसको ओपन करेंगे यहाँ पर आपको सभी परमिशन को अलाउ करके यहाँ पर कंटिन्यू दिख रहा है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपका my11circle application open हो जाएगा। अब आप यहाँ पर पहली बार इसे यूज कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। आप चाहें तो यहाँ पर अपने Facebook से भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। तो मैं यहाँ पर पहली बार यूज कर रहा हूँ तो रजिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही आप यहाँ पर रजिस्टर पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना कोई एक यूज़र नेम रख लेना है और यहाँ पर कोई अच्छा पासवर्ड डाल देना है और अपना ईमेल आईडी डालकर रजिस्टर कर लेना है। तो मैं यहाँ पर फटाफट अपना यूज़र नेम, पासवर्ड और ईमेल आईडी डालकर रजिस्टर कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना यहाँ पर यूज़र नेम, पासवर्ड और अपना ईमेल आईडी डाल दिया है। अब आपको क्या करना है, रजिस्टर फॉर फ्री दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करके इस एप्लीकेशन में रजिस्टर कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं my11circle में हमारा अकाउंट बन चुका है और एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको नीचे home, league, refer, promotion and more का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको होम पर बहुत सारे कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाएंगे। इसमें आप जिस कॉन्टेस्ट में ज्वाइन करना चाहते हैं टीम बनाकर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर रेफर एंड अर्न का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप अपने किसी फ्रेंड को रेफ़र कर सकते हैं। जो भी फ्रेंड आपके रेफरल से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेगा उसका आपको यहाँ पर कमीशन मिलने वाला है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पूरे 551 रुपये मिल सकते हैं एक फ्रेंड के डाउनलोड करने पर। तो इसको आप यहाँ से रेफ़र करके भी पैसे अर्न कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रमोशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप इनके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं या इनके पार्टनर प्रोग्राम को ज्वाइन करके यहाँ पर इस एप्लीकेशन का प्रमोशन कर सकते हैं और पैसे अर्न कर सकते हैं। अब इसके बाद सबसे लास्ट में आपको यहाँ पर मोर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और अपने अकाउंट डिटेल में जाकर अपने अकाउंट की सेटिंग को कर लेना है। तो सबसे पहले आपको अकाउंट डिटेल पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको my account दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर my account पर क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ईमेल आईडी वेरीफाई हो चुका है। आप भी अपने ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालेंगे तो आपके ईमेल आईडी पर एक लिंक जाएगा, उस पर आपको क्लिक करके अपने ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई कर लेना है। तो मैं यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर को डालकर सेंड OTP पे क्लिक कर देता हूँ। तो हमारे नंबर पर एक OTP जाएगा, उस OTP को यहाँ पर डालकर अपने मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई कर लेना है। तो मेरे मोबाइल नंबर पर OTP आ चुका है, मैं यहाँ पर OTP को डाल के वेरीफाई पे क्लिक कर देता हूँ।
तो आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। इसी तरह करके आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर सबसे पहले वेरीफाई कर लेना होगा। इसके बाद आपको फिर से अपने my account setting पर जाना है और आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको फिल करके सबमिट कर देना है। दोस्तों जब तक आप यहाँ पर अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल नहीं करेंगे तब तक आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल कर देना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई हो जाने के बाद आपका बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं और उसमें जो जीते हुए पैसे हैं आपके पास उसको उसमें विड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन को फिल करके सेव कर देना है। दोस्तों चलिए अब आपको बताते हैं कि इसमें टीम कैसे बनाना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का T20 match चल रहा है। तो मैं यहाँ पर इसमें टीम बनाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे कॉन्टेस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। जिस भी कॉन्टेस्ट में आप ज्वाइन करना चाहते हैं अपनी टीम बनाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो टीम बनाने के लिए आपको क्या करना है, नीचे आपको दिख रहा है क्रिएट your team, इस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर क्रिएट your team पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दोनों टीमों के प्लेयर की लिस्ट आ जाएगी। अब दोनों टीमों के प्लेयरों में से आपको अपने प्लेयर को सिलेक्ट करना है, 11 प्लेयर की टीम बनाना है। दोस्तों आप इसमें टीम तभी बनाइएगा जब मैच का टॉस हो जाए। टॉस हो जाने के बाद यहाँ पर आपको लाइनअप आउट देखने को मिल जाएगा। तो उससे ये पता चल जाता है कि आज के मैच में कौन कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं। तो जब तक टॉस नहीं होता है उससे पहले आप टीम मत बनाइएगा, टॉस हो जाने के बाद टीम बनाइएगा ताकि आपको अच्छा टीम बनाने में मदद मिल सके। तो यहाँ पर आपको विकेट कीपर में से अपने पसंदीदा प्लेयर को सेलेक्ट कर लेना है, जो भी प्लेयर अच्छा खेले उसको सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर बैट्समैन में से कम से कम 4 या 5 बैट्समैन आपको सेलेक्ट कर लेने हैं जो अच्छे प्लेयर हों। उसके बाद ऑलराउंडर में से अपने ऑलराउंडर प्लेयर को सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर लास्ट में आपको बॉलर में से जो भी प्लेयर आपको लगे अच्छा बॉलिंग करेगा उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इसमें टीम बनाने के लिए आपको पूरे 100 क्रेडिट मिलते हैं। उन्हीं 100 क्रेडिट में से अपने प्लेयर को सेलेक्ट करना होता है। जो भी प्लेयर जितने क्रेडिट का होता है उसका पॉइंट आपको उसके आगे देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं जो भी प्लेयर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं उनके सभी क्रेडिट उनके आगे देखने को मिल रहे हैं। तो आप उसके हिसाब से ही अपने प्लेयर को सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों चलिए मैं आपको यहाँ पर अपनी एक टीम बनाकर आपको दिखा दे रहा हूँ और उसके बाद आपको क्या करना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी एक टीम बना लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने पूरी 11 प्लेयर की एक टीम बना लिया है। दोस्तों यहाँ पर मैंने 6 इंडिया के प्लेयर सेलेक्ट किए हैं और इंग्लैंड से 5 प्लेयर को सेलेक्ट किया है। आप दोनों ही टीमों से अलग अलग प्लेयर को सेलेक्ट कर सकते हैं, आप किसी एक ही टीम से प्लेयर को सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लेना है। दोस्तों यहाँ पर जो भी प्लेयर को आप कैप्टन बनाएंगे वो जितना पॉइंट बनाएगा उसका पॉइंट आपको दुगना मिलेगा और जो भी आप वाइस कैप्टन बनाएंगे जिस भी प्लेयर को वो जितना पॉइंट आप बनाएगा उसका 1.5 गुना पॉइंट आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे प्लेयर हैं, जो भी प्लेयर आपको अच्छा लगे या प्लेयर अच्छा खेलेगा उसको आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको सेव टीम दिख रहा है, सेव टीम पे क्लिक कर देना है।
अब इसके बाद जिस भी कॉन्टेस्ट में आप ज्वाइन करना चाहते हैं उसमें अपनी टीम को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाएंगे। अब आपको यहाँ पर प्रीव्यू, डुप्लीकेट और एडिट का ऑप्शन मिलेगा। इस पर से आप प्रीव्यू पे क्लिक करके अपनी टीम को देख सकते हैं और डुप्लीकेट पे क्लिक करके आप अपनी टीम की डुप्लीकेट कॉपी बना सकते हैं और एडिट पे क्लिक करके आप अपनी टीम को एडिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह करके आप अपनी टीम को कस्टमाइज कर सकते हैं और कोई अन्य टीम भी बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसमें पैसे ऐड कैसे करना है। तो आपको यहाँ पर ऊपर ऐड कैश का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना अमाउंट सेलेक्ट कर लेना है, जितना भी आप अमाउंट अपना ऐड करना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पर जितना आप अमाउंट करेंगे उसका आपको यहाँ पर बहुत सारा फ्री बोनस भी देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर बहुत सारे फ्री बोनस भी मिल जाएंगे। तो इस तरह करके आप यहाँ से अपना अमाउंट ऐड कर सकते हैं और इसमें प्लेइंग करके विन करके उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।